वेलकम स्टूडेंट्स, एक बार फिर हम लेके आए हैं आज रिवीजन सीरीज़ जो history of Jammu and Kashmir है उसके बारे में। हिस्ट्री ऑफ इंडिया और हिस्ट्री और इंडियन जियोग्राफी हमने वो ऑलरेडी कंप्लीट किया है, तो आप वो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। अब history of Jammu and Kashmir सिर्फ दो लेक्चर्स में हम ये कंप्लीट करेंगे, history of Jammu and Kashmir और history of Jammu and Kashmir के बाद हम उठाएँगे जो geography of Jammu and Kashmir है उससे भी काफ़ी कम समय में हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, ज़्यादा समय ना लेते हुए। हमारी जो कोशिश होती है कि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिले। रिवीजन, जी हाँ रिवीजन, रिवीजन में आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वो भी एग्जाम के related. History of Jammu and Kashmir, जी हाँ history of Jammu and Kashmir पहले हमें क्या करना होगा, देखिएगा जम्मू की हिस्ट्री अलग है, कश्मीर की हिस्ट्री अलग है। सोर्सेज पढ़ना हमें पहले, जी हाँ तो पहले पढ़ लेते हैं हम कश्मीर जो हिस्ट्री है उसके सोर्सेज क्या है, बुक्स कौन कौन सी है। पहली बुक है नीलमत पुराना, जिसे कहा जाता है, लिखा है अननोन ऑथर ने, यानी ऑथर का नाम हमें नहीं पता है अब तक। अकॉर्डिंग टू दिस बुक, इस बुक के बारे में क्या है, ये कहती है कि book this book Nagas were the original inhabitants of Kashmir. असली इनहेबिटेंट्स ऑफ कश्मीर कौन थे? नागाज। और ये कहता है कि Kashmir was a big lake, जिसे कहा जाता था सतीसर। ये कौन कहता है? नीलमत पुराना में। आगे बढ़ लेते हैं, उसके बाद बुक्स की बात कर रहे हैं हम, सोर्सेज की बात, हमें कहाँ से पता चलता है कि history of Jammu and Kashmir के बारे में, यानी हिस्ट्री ऑफ कश्मीर के बारे में। तवारीख हसन बाई पीर हसन शाह, तवारीख हसन बाई पीर हसन शाह, जी हाँ तवारीख हसन किसने लिखी है? By Pir Hasan Shah, written by Pir Hasan Shah. उसके बाद जफरनामा रिटन बाई शरीफुद्दीन याजदी, जफरनामा शरीफुद्दीन याजदी ने लिखा है, जी हाँ जफरनामा रिटन बाई शरीफुद्दीन याजदी। और इसमें क्या हमें कहा जाता है, एक रिलेशनशिप, जी हाँ, जो सुल्तान सिकंदर और तैमूर के बीच थी। This book tells us the relationship between Sultan Sikandar and Timur. बात खत्म यहाँ से। अब आते हैं हम राज तरंगनी की ओर। राज तरंगनी सबसे फेमस बुक है और इसे कहा जाता है राज तरंगनी, जो लिखी थी कल्हना ने। कल्हना को कहा जाता है first historian of Kashmir. River of Kings, जी हाँ राज तरंगनी को कहा जाता है river of kings, written in Sanskrit. Actually originally Sanskrit में राज तरंगनी को लिखा गया था, याद रख लीजिएगा, क्योंकि इसको ट्रांसलेट किया गया है दो तीन मरतबा, तो हो सकता है एग्जामिनर जो भी है आपसे क्वेश्चन ये पूछा पूछे कि राज तरंगनी कौन सी लैंग्वेज में लिखी गई थी। Rajatarangini was written in Sanskrit language but translated into Persian by Mulla Ahmad, translated into Persian by Mulla Ahmad. Remember it, Rajatarangini was translated into Persian by Mullah Ahmad and uh, also translated into English by A Stein, not Dale Steyn. Dale Steyn ने नहीं, बल्कि याद रख लीजिएगा कि राज तरंगनी को किसी स्टेन ने ट्रांसलेट किया था इंग्लिश में।
अब बढ़ लेते हैं आगे और उसके बाद हम पढ़ लेते हैं तवारीख कश्मीर। जी हाँ, तवारीख कश्मीर। अब यहाँ पे तवारीख कश्मीर बाई मलिक हैदर। तवारीख कश्मीर किसने लिखा है? मलिक हैदर ने लिखा है तवारीख कश्मीर। उसके साथ साथ हम आगे बढ़ लेते हैं और इसमें कहा जाता है कि first site is in Kashmir, remember it, first first Neolithic site in Kashmir is Burzahama, ये डिस्कवर की गई थी, डिस्कवर्ड। वक्त कश्मीर, जी हाँ, वो ये आप खुद ही प्रोनाउंस कर सकते हैं, वक्त कश्मीर बाय ख्वाजा मोहम्मद आज़म कोल। किसने लिखी थी वक्त Kashmir? By Khwaja Mohammad Azam Kaul. The valley of, जी हाँ, the valley of kings by sir Lauter sir Walter Lawrence. Valley of kings किसने लिखी थी? वाल्टर लॉरेंस ने। उसके बाद हम पढ़ लेते हैं आगे और sources of Jammu history. Jammu history मैंने कहा था आपसे कि कश्मीर हिस्ट्री के सोर्सेज अलग है, जम्मू हिस्ट्री के सोर्सेज अलग है। सोर्सेज ऑफ जम्मू हिस्ट्री के पहला जो है पार्ट है यहाँ पे देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये वाला, rise and fall of Jammu kingdom. ये किसने लिखा था? By S S Charak, doctor S S Charak. Rise and fall of fall of Jammu kingdom by S S Charak. आगे बढ़ लेते हैं, Tawarikh Jammu by Hashmatullah Khan. Tawarikh Jammu by Hashmatullah Khan, remember it, Tawarikh Jammu was written by Hashmatullah Khan. उसके बाद the book Lord of Hills written by J C Smith. The book the Lord of Hills book is written by J C Smith, remember it. Raj Darshani by Ganesh Das Vadedra. Raj Darshani is written by Ganesh Das Vadedra. Gulabnama, जी हाँ, Gulabnama is written by Diwan Kripa Ram. Gulabnama is written by Diwan Kripa Ram. आगे बढ़ लेते हैं, तवारीख डोगरा देश, तवारीख डोगरा देश नरसिंह दास नरगिस, नरसिंह दास नरगिस। उसके बाद तवारीख किश्तवाड़ हम हमने पढ़ना है। तवारीख किश्तवाड़ के बारे में शिवजी दर ने लिखा है ये बुक तवारीख किश्तवाड़। आगे बढ़ लेते हैं, तवारीख अकवाम पुंछ, ये किसने लिखा है? मोहम्मद बिन फौक। उसके बाद Jammu's name is mention in mentioned in Mahabharata, याद रख लीजिएगा जम्मू का नाम जो है महाभारता में भी आया है। आगे बढ़ लेते हैं, अब एंशंट हिस्ट्री ऑफ कश्मीर। देखिएगा हमने सोर्सेज पढ़ा, अब एंशंट हिस्ट्री ऑफ कश्मीर पढ़ना है हमें। सोर्सेज तो हमें पता चला कि कहाँ से हमें कश्मीर हिस्ट्री के बारे में पता चलता है। मौर्यन अंपायर, जी हाँ, मौर्यन एम्पायर वही एम्पायर है जो इंडिया में भी रूल कर रहा था। तो इसके किंग जो थे Ashoka, founded the old city Srinagar now called Pandrethan. जी हाँ, इसे कहा जाता है पंदरेथन, पंदरेथन, जी हाँ। और इसने क्या किया, एक टेंपल बनाया विजस विजसवारा विजसवारी में, जिसको कहा जाता है बिजबिहारा, नाउ बिजबिहारा, जी हाँ बिजबिहारा। उसके बाद कुशन अंपायर, ये भी इंडिया में रूल कर रहा था। और फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हेल्ड हो गई कहाँ पे? कनिष्का के दौर में एट कुंडलवन। कुशन अंपायर के अंपायर कौन थे उस वक्त? कनिष्का। और उसने क्या किया? फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे किया? कश्मीर में किया, कुंडलवन में किया, नियर शालीमार बाग। याद रख लीजिएगा नियर शालीमार गार्डन, यहाँ पे मैंने लिखा है नियर शालीमार गार्डन। आगे बढ़ लेते हैं करकोटा डायनास्टी। अब बात कर रहे हैं हम कश्मीर के जो अपने यहाँ पे रूलर्स थे, तो अपनी डायनास्टीज़ की बात करें। करकोटा डायनास्टी, ये देखिएगा ये जो डायनास्टीज़ थी, ये चाहे कुशनस थे, ये मौर्यन एम्पायर, ये इंडिया में भी रूल कर रहे थे और कश्मीर में भी ये रूल कर रहे थे। लेकिन करकोटा डायनास्टी का क्या था, ये completely from Kashmir. Karkota dynasty also known as Nagas, founded by Durlabha Vardhan. Karkota dynasty को किसने फाउंड किया था, यानी किस किसने इसकी बुनियाद रखी रखी थी? दुर्लभा वर्धन। हर डायनास्टी में ग्रेटेस्ट एक रूलर हुआ करता है, जैसे कि मुगल अंपायर मुगल एम्पायर में, मुगल डायनास्टी में अकबर है और शाहमीरी डायनास्टी में जैनुल आब्दीन है। वैसे ही करकोटा डायनास्टी में एक एबल रूलर हुआ करता था जिसे कहा जाता है ललित पिदा मुक्तपिदा, और इसे कहा जाता है he was also called Samudragupta of Kashmir, Samudragupta of Kashmir. अब बढ़ लेते हैं हम मिडिवल कश्मीर की ओर। मिडिवल कश्मीर में सबसे पहले बा, बात करते हैं हम Utpala dynasty. Utpala dynasty was founded by Avanti Varman and उसने फाउंड किया एक टाउन जिसे कहा जाता है अवंतीपोरा, जिसे कहा जाता है अवंतीपोरा, अवंतीपोरा कहा जाता है इसे। Gupta dynasty founded by Parva Gupta and queen Dida was the able ruler of this dynasty. जी हाँ, गुप्ता डायनास्टी की सबसे फेमस रूलर कौन थी? क्वीन डिडा, और ये एबल रूलर थी और इस डायनास्टी की, गुप्ता डायनास्टी के, और इससे she died in 1003 AD, remember it. चलिए आगे बढ़ लेते हैं। Lohra dynasty, Lohra dynasty founded by Sangram. Lohra dynasty is found was founded by Sangram, और इसके एबल रूलर कौन थे, ग्रेटेस्ट रूलर कौन थे? Jayasimha was great ruler of this dynasty, यानी लोहरा डायनास्टी की बात करते हैं। उसके बाद हम मिडिवल कश्मीर की ओर आ, आ रहे हैं, यानी मुस्लिम मुस्लिम रूल अब तक स्टार्ट नहीं हुआ था कश्मीर में, अब मुस्लिम रूल स्टार्ट होता है। और कौन करता है? शाहमीर, जिसका ओरिजिनल नेम क्या होता है? सुल्तान शमसुद्दीन, ये ओरिजिनल नेम होता है शाहमीर का। जी हाँ, शाहमीर फाउंडेड शाहमीरी डायनास्टी, इसने फाउंड किया शाहमीरी डायनास्टी। और इस डायनास्टी के सबसे बड़े रूलर कौन थे? जैनुल आब्दीन, जिसे कहा जाता था बडशाह, जिसे कहा जाता था बडशाह। और इसका जो पीरियड था, कार्यकाल था 1420 से लेके 1470 एडी तक। Great Sultan as well as, जिसे कहा जाता है great Sultan as well as the Akbar of Kashmir, as well as the Akbar of Kashmir. जी हाँ, as well as the Akbar of Kashmir. उसके बाद चक डायनास्टी आती है और इसको कौन फाउंड करता है? Ghazi Chak. Chak dynasty was founded by Ghazi Chak, remember it that Chak dynasty was founded by Ghazi Chak. और इसके लास्ट रूलर कौन थे? यूसुफ शाह चक। इसके लास्ट रूलर कौन थे? चक डायनास्टी के लास्ट रूलर थे यूसुफ शाह चक। इसके बाद 1587 में कश्मीर किसके अंडर चला जाता है? मुगल्स के अंडर। जी हाँ, मुगल्स के अंडर चला जाता है, क्योंकि अकबर जो है कब्जा कर लेता है। Akbar built Hari Parbat fort in Srinagar and visited Kashmir three times. हमेशा पूछा जाता है कि किस मुगल एम्पायर ने ज़्यादा कश्मीर में विजिट किया। जहांगीर विजिटेड कश्मीर फोर्टीन टाइम्स और मैक्सिमम टाइम में जहांगीर ने ही विजिट किया है कश्मीर। और याद रख लेना कि जहांगीर ने फाउंड किया था शालीमार बाग, जहांगीर फाउंडेड शालीमार बाग और उसके जो ब्रदर इन लॉ थे, brother in law Asif Khan founded, sorry Asif Khan ने क्या रखा, निशात खा, निशात बाग बनाया। आसिफ खान उसके ब्रदर इन लॉ थे किसके, जहांगीर के। उसने क्या बनाया, आसिफ खान ने बनाया निशात बाग। आसिफ खान बिल्ड निशात बाग। आगे बढ़ लेते हैं। Shahjahan visited Kashmir four times, remember it, and built Chashma Shahi. देखिएगा शाहजहां ने चार मरतबा कश्मीर में विजिट किया, ठीक है। उसके बाद जहांगीर ने सबसे ज़्यादा विजिट किया है। अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा किस आ, आ, कश्मीर, किस मुगल एम्पायर ने कश्मीर में, किस मुगल एम्पायर ने कश्मीर में विजिट किया है, ज़्यादा से ज़्यादा समय तक यहाँ पे रहे हैं, यानी ज़्यादा टाइम वो यहाँ पे रहे हैं और ज़्यादा टाइम यहाँ पे वो आए हैं, हर मरतबा वो आते थे, वो थे जहांगीर जो फोर्टीन टाइम्स आए, शाहजहां चार टाइम्स आए हैं, फोर टाइम्स। और बिल्ट उन्होंने क्या बनाया, चश्मा शाही बनाया। चश्मा शाही याद रख लीजिएगा। जी हाँ, औरंगज़ेब ने सिर्फ सिर्फ एक मरतबा कश्मीर आए हैं औरंगज़ेब। दारा शिकोह बिल्ट, दारा शिकोह शाहजहां के बेटा था, शाहजहां का बेटा था, उन्होंने क्या बनाया, परी महल, याद रख लीजिएगा। Chashma Shahi was built by Shahjahan and Dara Shikoh the son of Shahjahan built Pari Mahal. Afghan rule इसके बाद स्टार्ट होता है, जिसे कहा जाता है पठान रूल भी इसे कहा जाता है डार्केस्ट पीरियड, इसे कहा जाता है डार्केस्ट पीरियड। और first Afghan governor in Kashmir was Abdullah Khan Ishaq. First governor in Kashmir was, first governor, जी हाँ, first Afghan governor in Kashmir was, first Afghan governor in Kashmir was, remember it, first Afghan governor in Kashmir was Abdullah Khan Ishaq. Amir Amir Khan built Amira Kadal. Amir Khan जो थे इसके जो दूसरे गवर्नर थे उन्होंने क्या किया, आमिरा कदल बनाया, इनका नाम आमिर खान था। उन्होंने लिंक किया जो आचार लेक है जो सौरा के साइड में है, डल लेक को, और किससे लिंक किया, चैनल का नाम क्या था, नाला आमिर खान। नाला आमिर खान यहाँ पे लिखा है मैंने, नाला आमिर खान, ए के, Nala Amir Khan. Only Afghan governor with soft heart कह सकते हैं, सॉफ्ट रूलर कह सकते हैं, जो मैंने पहले ही कहा कि डार्केस्ट पीरियड कहा जाता है, यहाँ पे लिखा है मैंने डार्केस्ट पीरियड कहा जाता है अफगान रूल को। और सबसे सॉफ्ट रूलर थे इसमें Ata Mohammad, Ata Mohammad, Ata Mohammad. And last ruler, last Afghan governor was Jabbar Khan. जी हाँ, last Afghan governor was Jabbar Khan. Sikh rule अब पढ़ लेते हैं। सिख रूल 1819 में दीवान मोती, जी हाँ, दीवान मोती दीवान मोती क्या थे? फ़र्स्ट सिख गवर्नर थे। Diwan Moti was first Sikh governor. Sikh rule को यहाँ पे किसने फाउंड किया? याद रख लीजिएगा, रंजीत सिंह ने। रंजीत सिंह रंजीत सिंह ने फाउंड किया सिख रूल को। और इसके पहले गवर्नर कौन थे? दीवान मोती। जी हाँ, Diwan Moti was first Sikh governor. उसके बाद इसके जो एबुल गवर्नर थे मियाँ सिंह कोलोनल साहब, बेस्ट सिख गवर्नर, इसे बेस्ट सिख गवर्नर कहा जाता है, मियाँ सिंह कोलोनल साहब बेस्ट सिख गवर्नर। और इसके बाद हम पढ़ लेते हैं last Sikh governor was Jabbar Khan, sorry last Sikh governor was last Sikh governor was Sheikh Imamuddin. Sheikh Imamuddin was the last Sikh governor. उसके बाद हम हिस्ट्री ऑफ जम्मू पढ़ेंगे। हमने ऑलरेडी हिस्ट्री ऑफ जम्मू के जो सोर्सेज है वो भी कंप्लीट किया है। सिर्फ हमें कल हिस्ट्री ऑफ जम्मू पढ़ना है और डोगरा रूल कोशिश करेंगे कि कल हम कंप्लीट कर ले। देखिएगा काफ़ी कम समय में हम, मैं अगर चाहता तो मैं इसमें ऐड कर ले कर सकता था ज़्यादा, लेकिन इसमें क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये डिमांड आती है कि ज़्यादा से ज़्यादा मतलब लेंथी वीडियोस नहीं होने चाहिए, हम बोर फील करते हैं। देखिएगा आप किसी तरह से भी आपकी डिमांड्स आती है, लेकिन हमारा पहले से ही मोटिव है कि कम समय में आपको ज़्यादा नॉलेज मिले और वही कोशिश हम जारी रखते हैं। उसके साथ साथ अगर आपको जो हमारा ऑलरेडी हम कोशिश किया है, हमने एम सी क्यूज़ की सीरीज़ यानी मॉक टेस्ट की सीरीज़ हमने ऑलरेडी स्टार्ट की हुई है, तो आप वो देख सकते हो। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं रख लेता हूँ, आप वो जो है वो उसमें भाग ले सकते हो और अपना स्कोर वो चेक कर सकते हो कि कितना आपका स्कोर आता है। कम्प्लीटली फ्री है। तो थैंक यू गाइज।